हेलो विद्यार्थी मित्रों, मैं Poonam Rathod Vasudev school group YouTube channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। कक्षा आठ, विषय हिंदी, द्वितीय सत्र, लेक्चर नंबर तीसरा। तो मित्रों, हम लोगों ने देखा था चैप्टर नंबर आठ में चुटकुले देखे थे, जोक्स, चुटकुले यानी जोक्स। तो आज चैप्टर नंबर नौ, पेज नंबर पचास पर आप लोगों को उलझन सुलझन नाम का चैप्टर दिया गया है, उलझन सुलझन यानी कि पहेलिया, हमें गुजराती में उसे उखाना बोलते हैं वो। तो चलो आज हम आपका ये चैप्टर नौ में उलझन सुलझन पहेलिया, पहेलिया उखाना, गुजराती में उखाना बोलते हैं, हिंदी में क्या बोलते हैं पहेलिया। तो हम ये देखेंगे। पहले तो बुक, बुक में ध्यान आपका पेज नंबर पचास पर। पहेलिया बूझना एक कला है, पहेलियों से छात्रों की तर्क तथा विचार शक्ति का विकास होता है। पहेलिया बुझाना, उसका उत्तर ढूंढना, शोधना, वो एक कला है। पह, पहेलियों से छात्रों की तर्क तथा विचार शक्ति का विकास होता है ना। आगे भी हमने देखा था, आप लोग जब सातवीं कक्षा में थे तब भी आपको वो चैप्टर आता था, अंदाज अपना अपना। तो इसमें भी इस, इस तरह का तर्क लगाना था आप लोगों को। तो इसमें पहेलिया में छात्रों, छात्रों यानी कि आप लोग विद्यार्थियों का तर्क तथा विचार शक्ति का विकास होता है। हम विचार करते हैं, हमारा मगज है उसे विचार करने के लिए प्रेरित करता है और तर्क लगाते हैं। यहाँ पहेलियों के माध्यम से इस शक्ति का विकास करने का प्रयत्न किया गया है। यहाँ आपको उलझन सुलझन नामक चैप्टर में पहेलियाँ क्यों दी गई हैं? क्योंकि आपकी इस शक्ति, तर्क और विचार करने की शक्ति का विकास हो, इसीलिए दिया गया है। तो चलो हम लोग पहेलियाँ देखेंगे। एक फूल काले रंग का सिर पर सदा रह सुहाता, तेज धूप वर्षा में खिलता, छाया में मुरझाता। क्या दिया गया है मित्रों, देखो बुक में। एक फूल काले रंग का, एक फूल है काले रंग का, सिर पर सदा सुहाता, वो हमारे सिर पर सुहाता है, सुहाता यानी कि शोभता है, जचता है। तेज धूप वर्षा में खिलता, तेज धूप हो और वर्षा, वर्षा यानी कि बारिश, तब वो खिलता है। छाया में मुरझाता है, छाया आए तब वो मुरझा जाता है। तेज धूप और वर्षा में वो खिलता है और छाया में मुरझा जाता है। काले रंग का एक फूल है, वह सिर पर होने पर बहुत अच्छा लगता है। देखो, सिर पर सदा सुहाता, सुहाता यानी कि अच्छा लगता है, जचता है। वह तेज धूप और बारिश में खिलता है, छाया में वह सूख जाता है। तो विद्यार्थी मित्रों सोचो क्या होगा, वह कौन सा फूल होगा, किसकी बात की गई है यहाँ पे। फूल का उदाहरण देके देके सोचो आप लोग।
तो हाँ चलो मैं आप सबको जवाब देती हूँ, वो है छाता। उत्तर क्या है? छाता। पहली क्या उत्तर है? छाता। पहली पहली पहलिया। एक फूल काले रंग का, सिर पर सदा सुहाता। वो हम छाता को हम अब धूप में और बारिश में हम माथे पे रखते हैं ना सिर पर, तेज धूप और वर्षा में खिलता है, यानी कि जब बारिश होती है और धूप होती है तेज, तब हम ले उस इसका उस इस्तेमाल करते हैं। छाया में मुरझाता, छाया में जब धूप नहीं होती और बारिश नहीं होती तब वो मुरझा जाता है। कि मुरझा जाता है इसका मतलब है हम उसका तब उपयोग करते नहीं है। तो इसका उत्तर है छाता। चलो दूसरा, दूसरी पहेलिया, चोर नहीं डाकू नहीं, नहीं कहीं की रानी, बत्तीस सिपाही घेरे रहते, तन मन पानी पानी। क्या कहा है? चोर नहीं है डाकू नहीं है, वह चोर भी नहीं है डाकू भी नहीं है, वह कहीं की रानी भी नहीं है, फिर भी बत्तीस सिपाही घेरे रहते रहते, उसको बत्तीस सिपाही घेरे रहते हैं। तन मन पानी पानी, उसका तन मन पानी पानी है, वो भिगोई रहती है। जो तो क्या कहा है? वह न वह चोर है न डाकू है, वह कहीं की रानी भी नहीं है, उसे बत्तीस सिपाही सदा घेरे रहते हैं, उसका तन और मन पानी से भरा रहता है। तो दोस्तों आप विचार करो, तर्क लगाओ, क्या होगा इस पहेली के उत्तर क्या होगा? चलो तो इसका उत्तर है जीभ। हमारी जीभ, हमारी जीभ में बत्तीस दांत होते हैं, बत्तीस सिपाही घेरे रहते, बत्तीस दांत उसको घेरे रहते हैं ना, वो कहीं का वहीं की चोर नहीं है, डाकू भी नहीं, कहीं की रानी नहीं है, फिर भी बत्तीस सिपाही इसे घेरे रहते हैं कि बत्तीस दांत उसे घेरे रहते हैं, बीच में है ना जीभ, तन मन पानी पानी, हमारी जीभ होती है, जीभ है वो पूरी दिन भिगोई रहती है ना, तन मन उसका पानी पानी, तो उसका ये पहेली का जवाब है जीभ। चलो तीसरी पहेली देखते हैं। नाम मेरा तीन अक्षर का, रहने वाला सागर तट का, खाने में आता हूँ काम, बोलो बच्चों मेरा नाम। नाम मेरा तीन अक्षर का है और क्या है? रहने वाला सागर तट का, सागर समुद्र किनारे में तट यानी कि किनारा मैं रहता हूँ, खाने में आता हूँ काम, खाने में मेरा काम में काम आता हूँ, मेरा उपयोग होता है। बोलो बच्चों मेरा नाम, आपको पूछा गया कि मेरा नाम बोलो। चलो तो क्या होगा इसका उत्तर? वो है नमक, जिसके बिना हमें सभी व्यंजन यानी कि हम जो खाते हैं वो अधूरा अधूरा सा लगता है ना नमक के बिना। किस नमक के बिना किसी भी वस्तु का स्वाद आता नहीं है। नाम मेरा तीन अक्षर का, रहने वाला सागर तट का, खाने में आता हूँ काम, बोलो बच्चों मेरा नाम। मेरा नाम तीन अक्षर का है, मैं समुद्र के किनारे रहता हूँ, खाने में मेरा उपयोग होता है। बच्चों बताओ मेरा नाम क्या है? तो वो है नमक। चलो चौथी पहेलिया, आदि कटे तो दशरथ सुत होगा, मध्य कटे तो आम। आदि आगे का भाग कटे तो दशरथ सूत होगा। दशरथ सूत सूत એટલે पुत्र, दशरथ के पुत्र, राजा दशरथ के पुत्र। आप सब जानते ही है दशरथ राजा के पुत्र के नाम, पुत्र का नाम। मध्य कटे तो आम, उसका मध्य भाग कट जाए तो आम शब्द बन जाता है। अंत कटे तो काटू लकड़ी, अंत कटे तो लकड़ी काटू। बोलो मेरा नाम। वहाँ यहाँ आपको पूछा है तो चलो अपना आपका दिमाग दौड़ाओ, क्या उत्तर होगा सोचो आप लोग। आदि कटे तो दशरथ सुत होगा, मध्य कटे तो आम, अंत कटे तो काटू लकड़ी। बोलो मेरा नाम। क्या कहा है कि मेरे नाम का पहला अक्षर कट जाए तो मैं दशरथ का बेटा बनता हूँ, बीच का अक्षर कट जाए तो आम बनता हूँ, और अंत का अक्षर कट जाए तो मैं लकड़ी काटने का औजार बन जाऊं। मेरा नाम क्या है? चलो मित्रों, तो इसका जवाब क्या है आप सब लोग विचारो। हाँ, तो चलो मैं जवाब देती हूँ आपको, वो है आराम। क्या है? आराम। देखो आराम में से आदि कट जाए, आगे का आ कट जाए तो राम हो, होगा दशरथ सुत राम, और मध्य कटे तो रा कट जाए तो आम हो जाएगा, अंत कटे तो म कट जाए तो आरा हो जाएगा, लकड़ी कटने का एक औजार। बोलो मेरा नाम, तो हो गया आराम। आया ना समझ में आपको? अच्छा चलो पांचवी पहेलिया, दो सखिया दोनों चंचल। दो सखिया है, सहेलिया है, वो दोनों चंचल है। उसका मन है कहीं चंचल, हम किसे कहते हैं? उसका मन कभी हम चंचल, एक स्थिर नहीं होता, उसे चंचल कहते हैं। फिरती फाटक खोले, फिरती फाटक खोले, सो जाए तो सपने देखे, हंसे खुशी में दुख में रोले। सो क्या कहा है? सो जाए तो सपने देखे और हंसे खुशी में, खुशी में वो हंसती है और दुख में वो रोले, लेकिन दुख दुख आने पर वो रोती है। तो क्या कहा है कि दो सखिया है, दोनों बड़ी चंचल है, वे फाटक खोलकर घूमती रहती है, फाटक खोलकर घूमती रहती है, वे सो जाने पर सपने देखती है, वे खुशी में हंसती है और दुख में रोती है। तो मित्रों सोचो आप लोग, क्या जवाब होगा उसका, क्या उत्तर होगा ये पहेली का? तो उत्तर है आंखें, हमारी दोनों आंखें। इसकी पहेलियां है। देखो दो सखिया दोनों चंचल, हमारी आंखें हैं, हम स्थिर नहीं रख सकते, थोड़ी देर स्थिर रखेंगे फिर इधर उधर देख देखते ही है ना, तो चंचल है। फिरती फाटक खोले, हमारी जो ये पापड़ होती है वो हम इनके खोलते हैं। सो जाए तो सपने देखे, जब सो जाते हैं हम तो आंख आंख बंद हो जाती है और सपना आता है ना हमें, हंसे खुशी में, खुशी में वो हंसती है और दुख पर आने पर हमें दर्द होता है, दुख आता है, तब वो रोती है। तो ये पहली हमारे आँख के लिए है, तो इसकी इसका उत्तर है आँख।
छठी पहेलिया, दादा है पर दादी नहीं, भाई है पर बहन नहीं, नौ है पर दस नहीं, रोजी है पर रोटी नहीं। देखो, दादा है पर दादी नहीं, भाई है पर बहन नहीं, नौ है पर दस नहीं, रोजी है पर रोटी नहीं। तो इसका जवाब तो इसका उत्तर तो आप सबको आना ही चाहिए। क्या होगा? दादा भाई नवरोजी। देखो, क्या कहा है? दादा है पर दादी नहीं है, भाई है पर बहन नहीं है, नौ है पर दस नहीं है, रोजी है पर रोटी नहीं है। तो उसका उत्तर होगा दादा भाई नवरोजी। तो मित्रों, हमने ये छह देखी पहेलियाँ। और सातवीं देखो, दिए गए चित्रों में चित्र के शब्द ढूंढे। आपको पेज नंबर पचास ऊपर चित्र दिए गए हैं तो आपको वो चित्र है, उसका नाम जो जिसका चित्र है, मोर है तो मोर का नाम ढूंढना है चित्र में से और नीचे आपको लिखना है। तो मित्रों, मजा आया ना आप सभी को ये पट्टे, उलझन सुलझन पहेलियाँ, छह पहेलियाँ दी गई है। पहली का उत्तर है छाता, दूसरी का जीभ, तीसरी का उत्तर है नमक, चौथी पहेलिया का उत्तर है आराम, पांचवी का उत्तर है आंखें और छठी का उत्तर है दादा भाई नवरोजी। तो चलो उलझन सुलझन पहेलियाँ हमने देखी। आपको आज होमवर्क में ऐसी पांच पहेलियाँ ढूंढकर लिखनी है हिंदी में, आपकी रफ नोट में। ये एक बार पढ़नी है, हमने जो समझी वो पहेलियाँ, और दूसरी पांच आपको जैसी अच्छी लगे ऐसी पहेलियाँ आपकी रफ नोट में लिखनी है। और ये चित्र दिए गए हैं उसमें भी ढूंढ कर नाम लिखने हैं। तो आज का आपका ये होमवर्क हुआ, पांच पहेलियाँ आपको ढूंढनी है। और पेज नंबर इक्यावन पर आपको जो शब्दार्थ दिए गए हैं वो भी आपको लिखने हैं। चार ही शब्दार्थ है वो भी आपको लिखने हैं। और आगे का चैप्टर है स्वाध्याय और अभ्यास, वो हम अगले लेक्चर में देखेंगे। अस्तु, जय हिंद।